एक चीज़ यहाँ पे मैं आपको क्लियर कर दूँ, और मुझे कमेंट्स देख के लग रहा है कि काफ़ी लोगों को उसमें प्रॉब्लम होगी, वो ये है कि जनाब Modulus ये नंबर है जिस पे आप डिवाइड करके रिमाइंडर को फाइंड आउट करते हैं। Modulus खुद एक रिमाइंडर नहीं है। फॉर एग्जांपल अगर सात मॉड फाइव यानी कि सात का फाइव Modulus निकालते हैं तो इसका मतलब ये है कि सेवन को डिवाइडेड बाय फाइव करते हैं और फिर उसका जो रिमाइंडर बचता है। तो ऐसा नंबर जिस पे एक क्वांटिटी को डिवाइड किया जाता है टू फाइंड अ रिमाइंडर, उसको हम Modulus बोलते हैं। समझ आ गई? सो ये क्लियर मैं इस वजह से कर रहा हूँ ताकि आपको समझ आ जाए।